कार्यकरताओं को संदेश देने के आप सकता नहीं है कार्यकरता त्यार थे त्यार है और बस अब हम लोग जो है फिल्ड की और जा रहे हैं और जो भी अर्चने हैं उसको रौन देते हुए हम लोग आगे बढ़ने का प्रयास है प्रवासी है उसको क्या बूलिएगा आया है उड़ेगा आया हुड़के वापस जागा एक मुख्यमंत्री के पीछे साथ साथ बर्तमान और फुद्व मुख्यमंत्री लगे हुए है जैसा कि मैंने कल कहा कि एक मुख्यमंत्री जी का तो मैं दरखास करूंगा चाहर संघीता है यह से नहीं हो पाएगा लेकिन चाहर शंगीता खतम होता है तो अधर धर्खास होगी कि उनको जो है यहाँ का वोटर डिवना दिया जाये और यहीं के वाशिंदा हो जाए ज्यादा बेहतर है उतों यहीं रहे गए उचारे गूल गया है उनको सब उनका प्रदेश का लोग किस मुखमांतरी वाले मता हैं दुनिया जान रही है इक ही तो है जो डूब्लिकेट नाम लेके घुम रहा है जामा में जो चुकि पिछले दो चुनाओं का देखा जाए तो मार जीत हार का मंत अंतर जो था काफी कम था तो इस बार कैसी रहेगी चुकि कैंडिडेट भी दुश्य संगटन साही हुए तो कैसे मैनेज कीजिएगा आज जो बैठक भी हुआ है कुछी डारेक्शन होगे दि वहां पे तर्ज करेंगे जीत ली संदे कारेकर्था जो है काफी सही हुआ के और दोर्दे के स्वागत के लिए वो लोग है और और कारेकर्थां में काफी उत्सा काफी जोश है और आने वाले दिनों मेद आपको इसका देखने को मिलेगा तब से पहले तो हम सभी के दिश्वम गुरू आदर्निय सीवू सोरण जी और इस राज के मुख्य मंत्री भाई हेमन सोरण जी और साथ में जो खड़े यहां के लोगप्रिय विधायक और पूर्व मंत्री भाई बसंत जी और पूरे पार्टी के प्रती हम आभार ब्यक्त करते हैं कि इन्हों ने जिस तरह से हमें भारती जिनता पार्टी में दूद में बेटे मक्ही के तरह उठा के फेक दिया इन्हों ने हमें ससम्मान स्वीकार किया उसके लिए हम हमेसा रीनी रहेंगे और यह हम कभी भूल नहीं पाएंगे हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर काम का भारती जिनता पार्टी में काम का महत्व नहीं है काम का महत्व नहीं है गनेश परिकर्मा करने वालों के लिए अब वहां इस्तान रह गया लोग कहते हैं महिलाओं को हम सम्मान देते हैं बारती जिनता पार्टी में लेकिन महिलाओं का सम्मान कैसे दिया जा रहा है वो आपके सामने है अगर महिलाओं को सम्मान कैसे दिया जाता है अगर कोई सीखना चाहे तो जारखन मुक्ति मोर्चा से सीखे कि लुइस मरंडी को जिस तरह से उन्होंने फेक दिया और उन्होंने गले लगा लिया इससे बड़ा और उदाहरन कुछ नहीं हो सकता है साथ ही साथ लाखों लाख उन्चास लाख बहनों को खाते में जो मैया समान योजना के मादियम से समान मिल रहा है इससे बड़ा उदाहरन और कुछ नहीं हो सकता है लेकि हम कभी नजदिक नहीं गए थे और गए तो हम गए चले ही गए वहीं पर तो जो दूर से हम सुनते थे या चीजों को जो कान में आता था तो वह बहुत अंतर है इतना जो आज हमको पिछले दस दिनों से जो हमको प्यार मिल गया असने मिल गया अपनत्व का जो फीलिंग हुआ यहां पर कोई अपना पराया का नहीं है सब अपने ही अपने है और हम बोल सकते हैं जो गरीब के लिए दलीत के लिए असायों के लिए ग्राम वासियों का अगर कोई दल है तो जारखन मुक्ति मुर्चा है नए दल में और नए विधानसवा चेत्र से चुनाओ लोड़ रही है क्या करना चाहिए थोड़े समय के लिए नया है लेकिन यह दुंका जिला से बाहर नहीं है और हम रामगर्ड जामा हमेशा हम विजिट करते रहे हैं बहुत सारे कारकरताओं को हम जानते हैं यह हो सकता है कोई रास्ता हम नहीं देखे हो तो वो रास्ता हम अभी देख लेंगे और मुझे खुसी है कि कल जो हम वहां से रांची से आये हैं मानिय मुख्यमंत्री जी ने हमें छेत्र के कारकरताओं के साथ एक विदाई करके और यहां छेत्र से कारकरता हमें लेने गए थे हम इसी लिए हम बोल रहे थे कि हम माय के और ससुराल का ये देर हैं कि हम दुमका भी मेरा घर है जामा भी मेरा घर है हम दोनों मिलके कंदे से कंदे मिला के कदम से कदम मिला के हम लोग विकास का गाथा जोड़ेंगे हम लोग का नोमिनेशन 28 को होगा